ये कहानी बेहद दिल दहला देने वाली है, दर्शक अपने विवेक से काम ले। 25 नवंबर 1988 जापान के Misato शहर में Miyano और Minato नाम के दो गुंडे किसी लड़की को लूटने या उसकी इज्जत लूटने के बहाने से अपने लक्ष्य को ढूंढ रहे थे। रात के तकरीबन साढ़े आठ बजे उन्हें साइकिल से अपने घर जाती हुई सत्रह साल की JUNKO Furuta नाम की लड़की दिखाई दी। जुंको कॉलेज में अपनी पढ़ाई कर रही थी और एक इलेक्ट्रॉनिक्स रिटेल दुकान में पार्ट टाइम जॉब भी करती थी। उस रात वो दुकान का काम खत्म करके अपने घर ही जा रही थी। दोनों गुंडों में से एक ने JUNKO Furuta की साइकिल को लात मारी और वहां से भाग गया। तभी दूसरा गुंडा जुंको की मदद करने के लिए आगे आया और उसने जुंको को सुरक्षित घर पहुंचाने के लिए उसे मदद की ऑफर की। ये सब एक साजिश थी। जुंको का विश्वास हासिल करके वो गुंडा उसे एक खाली पड़े दुकान में ले गया और वहां उसने जुंको के साथ अत्याचार किया। फिर वो उसे hotel ले गया और फिर से उसने जुंको के साथ दुर्व्यवहार किया। अगर जुंको ने किसी को कुछ बताया तो उसे जान से मारने की धमकी भी दी। फिर उस गुंडे ने अपने बाकी साथियों को भी वहां बुला लिया। सबने उसके साथ सामूहिक अत्याचार किया। दरअसल ये पूरी गैंग सामूहिक अत्याचार करने वाली एक टोली थी, जिन्होंने कुछ ही दिनों पहले और एक लड़की के साथ जबरन अत्याचार किया था। इन्होंने अब प्लान बनाया कि हम जुंको को किसी जगह बंदी बनाकर रख लेते हैं, ताकि और लोगों को बुलाकर उनको भी इसके साथ अत्याचार करने का मौका मिले। उन्होंने जुंको की बैग में से नोटबुक निकालकर वहां से जुंको के घर का पता मालूम कर लिया था। उन्होंने जुंको को धमकाया कि अब हमें तुम्हारे घर का पता मालूम हो चुका है, अगर तुमने चिल्लाने की या भागने की कोशिश की तो हमारे गैंग मेंबर्स तुम्हारे घर तक पहुंच जाएंगे। फिर वो जुंको को Minato नाम के गुंडे के घर ले गए। 27 नवंबर को JUNKO Furuta के माता पिता ने पुलिस कंप्लेंट कर दी थी कि उनकी बेटी दो दिन से लापता है। इन गुंडों ने जबरदस्ती जुंको को अपने घर पे कॉल करके ये कहने को कहा कि वो खुद की मर्जी से घर से भाग खड़ी हुई है और फिलहाल कुछ दोस्तों के साथ रह रही है और वो सुरक्षित है, इसलिए पुलिस इन्वेस्टिगेशन की कोई जरूरत नहीं है। जब गुंडे Minato के माता पिता घर पे होते तब वो ऐसा दिखावा करते कि जुंको तो Minato की गर्लफ्रेंड है।
28 नवंबर को उन्होंने अपने दो और दोस्तों को घर पे बुलाया। वो दोनों दोस्त ऊपर के कमरे में चले गए, जहाँ JUNKO Furuta बैठी हुई थी। उन दोनों ने खांसी की दवाई पी और ऐसा नाटक करने लगे कि उन्होंने शराब पी हुई है और उन्हें नशा हो गया है। उनकी हालत देखकर JUNKO डर गई और चिल्लाने लगी। एक गुंडे ने JUNKO के पैर पकड़ लिए और दूसरे ने उसके मुंह पर तकिया रखकर उसकी आवाज दबाने की कोशिश की। JUNKO की चिल्लाने की आवाज सुनकर Minato के माता-पिता देखने आ गए कि आखिर हुआ क्या है। Minato ने उन्हें कुछ नहीं हुआ है ऐसे समझाकर वापस भेज दिया। फिर सारे लड़कों ने मिलकर JUNKO के साथ सामूहिक अत्याचार किया। JUNKO इस समय अपने पूरे होश में नहीं थी। इस समूह ने JUNKO को Minato के घर पर 40 दिन के लिए बंदी बनाकर रखा था और वो रोज उसके साथ अत्याचार करते, उसे मारते और टॉर्चर करते। वो रोज अलग अलग लोगों को घर पे बुलाकर उनसे JUNKO का सामूहिक अत्याचार करवाते थे। उन 40 दिनों में JUNKO के साथ 100 से भी अधिक लोगों ने लगभग 500 बार दुष्कृत्य किया था। एक बार तो एक दिन में JUNKO के साथ 12 लोगों ने अत्याचार किया था। बाद में जब इन लड़कों को पकड़ा गया तब उन्होंने पुलिस के सामने स्टेटमेंट दिया कि उन्होंने JUNKO के प्राइवेट एरिया के सारे बाल काट दिए थे। वे उसे नग्न अवस्था में डांस करने को कहते और उसके सामने बैठकर हस्तमैथुन किया करते। फिर उसे उसी हालत में बाहर बालकनी में रात भर सोने के लिए मजबूर करते। उन्होंने JUNKO के गुप्तांगों में अलग अलग चीजें डाली थी, जिनमें जलती हुई माचिस, लोहे की रॉड, बोतल शामिल थे। वे उसे जबरदस्ती शराब पीने पे मजबूर भी करते। एक दिन Miyano ने JUNKO के हाथ और पैर सिगरेट लाइटर से जला दिए थे। दिसंबर के अंत तक JUNKO शारीरिक रूप से काफी कमजोर हो गई थी, क्योंकि ये गुंडे उसे सिर्फ थोड़ा दूध और बहुत ही कम खाना दिया करते थे। JUNKO वीकनेस और काफी सारी इंजरीज के कारण नीचे के फ्लोर पे जो टॉयलेट था वहां भी अपने पैरों पे खड़ी होकर नहीं जा सकती थी। लगातार हो रही मारपीट से JUNKO का चेहरा बुरी तरह से सूज गया था। उसके बदन से अब बदबू आने लगी थी और इस वजह से उन गुंडों का अब JUNKO में से इंटरेस्ट खत्म हो चला था। इसलिए उन गुंडों ने 19 साल की और एक महिला को अगवा करके उसके साथ सामूहिक अत्याचार किया। 4 जनवरी उन्नीस सौ नवासी Miyano नाम का गुंडा सट्टेबाजी में कुछ पैसे हार गया था और इस बात से काफी नाराज था। उसने ये सारा गुस्सा JUNKO पे उतारने की ठानी। उसने सिगरेट लाइटर का तेल JUNKO के ऊपर छिड़का और उसे आग लगा दी।
JUNKO ने आग बुझाने की कोशिश की और थोड़ी ही देर में वो बेहोश हो गई। इस दौरान सारे गुंडे उसे पीट रहे थे। एक गुंडे ने मोमबत्ती जलाकर उसकी मोम JUNKO के चेहरे पर गिराई। उन्होंने मोमबत्ती से JUNKO के आंखों की पलकें भी जला दी थीं। उसे अपना ही मूत्र पीने पर मजबूर किया। JUNKO के शरीर से बहुत सारा खून और पस निकल रहा था, इसलिए उन गुंडों ने हाथ पर प्लास्टिक की थैलियां पहनकर फिर JUNKO को मारा। उन्होंने व्यायाम करने की जो डंबल होती है उसे ऊंचाई से JUNKO के पेट पर गिराया। इस प्रकार से वो लगातार दो घंटों तक उसे मारते रहे। अंत में JUNKO की मौत हो गई। उन्होंने JUNKO की डेड बॉडी को कपड़े में लपेटा और एक बैग में भर दिया। फिर उस बैग को एक बड़ी ड्रम में डाल दिया और ऊपर से से ड्रम को सीमेंट से पूरा भर दिया। रात को आठ बजे उन्होंने उस ड्रम को सीमेंट ले जा रहे एक ट्रक पर लाद दिया। तेईस जनवरी उन्नीस सौ नवासी Miyano और ओगुरा नाम के गुंडों को एक 19 वर्षीय महिला के साथ अत्याचार करने के आरोप में पुलिस ने हिरासत में लिया था। 29 मार्च को पुलिस ने इन दोनों से पूछताछ की, क्योंकि Miyano के घर से उन्हें एक लड़की के कपड़े मिले थे। Miyano को लगा कि उसे JUNKO के खून और अत्याचार के जुर्म में पुलिस ने पकड़ लिया है, इसलिए उसने सारा कच्चा चिट्ठा पुलिस के सामने खोल दिया। सब कुछ सुनने के बाद पुलिस भी हैरान हो गई, क्योंकि उन्होंने इन गुंडों को दूसरी लड़की के अत्याचार के सिलसिले में अरेस्ट किया था। पुलिस ने वो सीमेंट ड्रम खोज निकाला जिनमें JUNKO की बॉडी को बंद किया गया था। फिंगरप्रिंट्स द्वारा JUNKO की पहचान की गई। एक के बाद एक और भी गुंडों को इस मामले में गिरफ्तार किया गया। कोर्ट केस के दौरान सारे गुंडों की पहचान गुप्त रखी गई थी, क्योंकि वारदात के समय ये सारे नाबालिग थे। एक पत्रकार ने इन सारे गुंडों की पहचान ढूंढ निकाली और उसे न्यूज़पेपर में पब्लिश किया। लोअर कोर्ट ने Miyano को सत्रह साल की कैद सुनाई। Miyano ने जब हाई कोर्ट में अपील की, तब हाई कोर्ट के जज ने उसकी सजा और तीन साल के लिए बढ़ाई। जापान में आजीवन कारावास के बाद सबसे बड़ी सजा 20 साल की कैद हो सकती है। जेल से बाहर आने के बाद Minato अपनी मां के साथ रह रहा था। साल 2018 में उसे एक आदमी को लोहे के रॉड से पीट पीट कर मारने और छुरे से गला काटने के जुर्म में फिर से अरेस्ट कर लिया गया है।
वाताम्बे नाम के गुंडे को सात साल की सजा हुई। ओगरा नाम के गुंडे को आठ साल की सजा हुई, वो साल 1999 में रिहा हो गया। साल 2004 में एक आदमी को बुरी तरह से पीटने के जुर्म में ओगरा को फिर से अरेस्ट कर लिया गया था और उसे इस मामले में सात साल की सजा हुई थी। इस सजा को काट कर भी वो बाहर आ चुका है। ओगरा की मां ने JUNKO FURUTA की कब्र को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी, ये कहते हुए कि जुंको के वजह से उसके बेटे की ऐसी हालत हुई है। मुख्य दोषी Miyano अपनी 20 साल की सजा काटकर साल 2009 में रिहा हो गया था। साल 2013 में धोखाधड़ी के केस में उसे फिर से गिरफ्तार कर लिया गया था। सबूतों के अभाव में एक ही महीने के अंदर वो बाहर आ गया था। Minato के माता-पिता और भाई पर कोई भी चार्जेस नहीं लगाए गए। उनका ये स्टेटमेंट था कि उनका बेटा वॉयलेंट है और अगर उन्होंने जुंको की मदद करने की या उसके बारे में किसी को बताने की कोशिश की होती तो Minato उन्हें मार डालता। JUNKO FURUTA के माता-पिता दोषियों को दी गई इतनी कम सजा से काफी दुखी थे। उन्होंने Minato के माता-पिता के अगेंस्ट सिविल सूट दायर की थी, जिसमें Minato के मां ने सिविल कोर्ट के आदेश पर उन्हें कंपनसेशन के रूप में 50 मिलियन येन दिए थे। इसलिए उन्हें वो मकान बेचना पड़ा जहां ये सारी वारदात हुई थी। 2 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को JUNKO FURUTA का अंतिम संस्कार किया गया।